Hi everybody, welcome back to my YouTube channel. My name is Vatika Singh and today I am going to decide how to make science lesson plan. यहाँ पे हमारा प्रकरण है आकार के आधार पर पौधों का वर्गीकरण। तो इस पाठ योजना को बनाने से पहले हम आपसे यह कहना चाहेंगे कि अगर आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। साथ ही साथ आप बेल आइकन को प्रेस जरूर करिए ताकि जब भी हम नया अपना वीडियो अपलोड करेंगे तो उसकी नोटिफिकेशन, उसकी अपडेट आपको जल्द मिल जाएगी, जिससे कि हमारा कोई भी वीडियो आपसे मिस नहीं हो पाएगा। साइंस में पाठ्य योजना बनाने के लिए आपको बीचों बीच सेंटर में आपको इस तरह से लिखना होता है पाठ योजना। इसे हम हेडिंग या टैग लाइन कहते हैं। यह बिल्कुल ही बीचों बीच सेंटर में बोल्ड में और इसे ही बहुत ही सुंदर ढंग से लिखना होता है। यहाँ पे आप देख रहे होंगे पाठ योजना संख्या सेवनटीन, इसका मतलब यह है कि यह आपका पाठ योजना सत्रहवां है। उसके बाद आप जो है कि लिखते हो विद्यालय का नाम, आप जिस विद्यालय से अपना बीएड बीटीसी कर रहे होते हैं उस विद्यालय का आपको यहाँ पे नाम लिखना होता है। उसके बाद आप लिखते हो दिनांक, जिस डेट को पाठ योजना आप बनाते हो उस डेट को आपको दिनांक में लिखना होता है। उसके बाद आप लिखते हो विषय, जिस विषय में आप पाठ योजना बना रहे होते हो उस विषय को आपको यहाँ पे विषय में लिखना होता है। जैसा कि आप यहाँ पे देख देख सकते होंगे हमने विषय में Biology लिखा हुआ है, यानी कि हम Biology विषय के बारे में पाठ योजना बना रहे हैं। उसके बाद आप लिखते हो चक्र, बच्चों के पढ़ाने के दौरान आपका जो भी पीरियड होता है उसी पीरियड को आपको चक्र में लिखना होता है। जैसे कि आप यहाँ पे देख रहे होंगे हमने चक्र में फर्स्ट लिखा है, यानी कि बच्चों के पढ़ाने का पीरियड हमारे यहाँ पे फर्स्ट है, इसलिए हमने चक्र में फर्स्ट लिखा है। उसके बाद आप लिखते हो कक्षा, आप जिस भी कक्षा के बारे में पाठ योजना बना रहे होते हैं उस कक्षा को आपको कक्षा में लिखना होता है। उसके बाद आप लिखते हो अवधि, पाठ योजना बनाने के दौरान आपको जो भी समय दी जाती है उसी समय को आपको अवधि में लिखना होता है। जैसे कि यहाँ पे अवधि में हमने लिखा है थर्टी सिक्स मिनट, यानी कि इस पाठ योजना को बनाने के लिए हमें थर्टी सिक्स मिनट मिल, मिला हुआ है। उसके बाद आप लिखते हो प्रकरण, यहाँ पे हमारा प्रकरण है आकार के आधार पर पौधों का वर्गीकरण, इसलिए हमने प्रकरण में लिखा है आकार के आधार पर पौधों का वर्गीकरण। प्रकरण जो होता है वह पाठ का नाम ही होता है, इसे बिल्कुल ही बीचों बीच सेंटर में और बोल्ड में और बहुत ही सुंदर ढंग से इसको लिखा जाता है। उसके बाद आप एक ऐसी सीधी लाइन खींच देते हैं, इसे हम ब्लैक बोर्ड एंट्री भी कहते हैं, इसे हम विषय का इंडेक्स भी कहते हैं। इस विषय के इंडेक्स में, इस ब्लैक बोर्ड एंट्री में हमने आपको विषय के बारे में संक्षिप्त में सारी जानकारियाँ दे रखी हैं। उसके बाद आप लिखते हो सामान्य उद्देश्य। तो पहले मैं आपको बता दूं कि यह सामान्य उद्देश्य क्या होता है। यह जो सामान्य उद्देश्य होता है, जो विषय आप बच्चों को पढ़ाने जा रहे हैं उससे बच्चा क्या सीखेगा उसे हम सामान्य उद्देश्य कहते हैं और उसे ही हम सामान्य उद्देश्य में लिखते हैं। सामान्य उद्देश्य में हम अपने विषय से रिलेटेड पाँच छः सात आठ पॉइंट्स लिखते हैं। एक इंपॉर्टेंट जानकारी मैं आपको यहाँ पे दे दूँ, जैसे कि आप Biology की बीस पाठ योजना बना रहे हैं तो अपनी आप Biology की बीसों पाठ योजना में यही सामान्य उद्देश्य आप बार बार वहाँ पे लिख सकते हैं। सामान्य उद्देश्य पे यहाँ पे हमारा पहला पॉइंट्स है छात्रों को मानसिक व तार्किक क्षमता का विकास करना। दूसरा पॉइंट्स हमारा यहाँ पे है सामान्य उद्देश्य में छात्रों में विज्ञान विषय के प्रति रुचि उत्पन्न करना। तीसरा पॉइंट्स हमारा यहाँ पे है छात्रों में वैज्ञानिक दृष्टिकोण उत्पन्न करना। चौथा पॉइंट्स हमारा यहाँ पे है छात्रों को वैज्ञानिक सिद्धांतों से अवगत कराना। उसके बाद आप लिखते हो विशिष्ट उद्देश्य। तो पहले मैं आपको बता दूं कि यह विशिष्ट उद्देश्य क्या होता है। बच्चों को पढ़ाने के दौरान बच्चों को पढ़ाने के दौरान विशिष्ट विशिष्ट उद्देश्य जो होता है, जो पाठ आप बच्चों को पढ़ा रहे हो उससे बच्चा क्या सीखेगा, उसे हम विशिष्ट उद्देश्य कहते हैं। ये विशिष्ट उद्देश्य हमारे तीन प्रकार के होते हैं। पहला तो होता है ज्ञानात्मक उद्देश्य, दूसरा हो जाता है हमारा यहाँ पे बोधात्मक उद्देश्य और तीसरा होता है हमारा कौशलात्मक उद्देश्य। इन तीनों उद्देश्यों में लगभग आपको दो दो पॉइंट्स लिखने होते हैं। तो यहाँ पे हमारा ज्ञानात्मक उद्देश्य में हमारा यहाँ पे ज्ञानात्मक उद्देश्य में हमारा पहला पॉइंट्स है, छात्र आकार के आधार पर पुष्पी पौधों का वर्गीकरण समझ सकेंगे। दूसरा पॉइंट्स हमारा यहाँ पे है, छात्र पुष्पी पौधों के आकार व प्रकार के विषय में रुचि ले सकेंगे। और बोधात्मक उद्देश्य में हमारा यहाँ पे बोधात्मक उद्देश्य में हमारा बोधात्मक उद्देश्य में पहला पॉइंट्स हमारा यहाँ पे है, छात्र अपने वातावरण में उपस्थित पौधों के प्रकार को समझ सकेंगे। दूसरा पॉइंट्स हमारा यहाँ पे बोधात्मक उद्देश्य में है, छात्र पेड़ पौधों के महत्व व रख रखाव पर भी ध्यान देना सीख पाएंगे। कौशलात्मक उद्देश्य में हमारा यहाँ पे पहला पॉइंट्स है, कौशलात्मक उद्देश्य में कौशलात्मक उद्देश्य में हमारा यहाँ पे पहला पॉइंट्स है, छात्र आकार के आधार पर पौधों की व्याख्या कर सकेंगे। दूसरा पॉइंट्स हमारा यहाँ पे है, कौशलात्मक उद्देश्य में छात्र आकार के आधार पर पुष्पी पौधों का चित्रण कर सकेंगे। उसके बाद आप लिखते हो सहायक सामग्री। तो पहले मैं आपको बता दूं कि यह सहायक सामग्री क्या होता है। बच्चों को पढ़ाने के दौरान बच्चों को समझाने के लिए ब्लैक बोर्ड पे जो भी आप सहायक सामग्री का यूज करके बच्चों को ब्लैक बोर्ड पे समझाते हैं, उसे ही हम सहायक सामग्री के रूप में जानते हैं और उसे ही हम सहायक सामग्री कहते हैं। सहायक सामग्री के रूप में आप लिख सकते हो चाक, डस्टर, संकेतक तथा कक्षोपयोगी सामग्री आदि। उसके बाद आप लिखते हो पूर्व ज्ञान। ये जो पूर्व ज्ञान होता है यह लगभग सभी का एक समान होता है, बस यहाँ पे क्या होता है कि पाठ का नाम चेंज कर दिया जाता है। पूर्व ज्ञान में आप लिख सकते हो छात्र पौधों व वृक्षों के बारे में सामान्य ज्ञान रखते हैं। उसके बाद आप लिखते हो प्रस्तावना प्रश्न। प्रस्तावना प्रश्न आप बच्चों से प्रस्तावना प्रश्न पूछते हैं, जिसके लिए आप तीन कॉलम बनाएंगे। पहला कॉलम आप बनाएंगे क्रम संख्या का कॉलम, दूसरा कॉलम आप बनाएंगे छात्रा अध्यापिका क्रियाओं का कॉलम और तीसरा लास्ट कॉलम जो है कि आप बनाएंगे छात्र छात्रा अनुक्रिय क्रिया का कॉलम। क्रम संख्या के कॉलम में आप छात्रों से पूछे गए क्वेश्चन के क्रम को लिखोगे। छात्रा अध्यापिका क्रियाओं के कॉलम में आप छात्रों से प्रश्न पूछोगे। छात्र छात्रा अनुक्रिया के कॉलम में छात्र आपके पूछे गए क्वेश्चन के आंसर को देंगे। तो यहाँ पे हमारा पहला क्वेश्चन छात्रों से है, हमें सांस लेने हेतु वायु कहाँ से मिलती है? तो छात्र आंसर देते हैं, हमें छात्र सांस लेने के लिए वायु पेड़ पौधों से मिलती है। दूसरा क्वेश्चन हमारे यहाँ पे छात्रों से है, अपने आसपास आपको कैसे पेड़ पौधे दिखाई देते हैं? तो छात्र आंसर देते हैं, विभिन्न प्रकार के पेड़ पौधे दिखाई देते हैं, गेंदा, गुलाब, आम, नीम, पीपल आदि। तीसरा क्वेश्चन हमारे यहाँ पे छात्रों से है, गुलाब व आम के पौधों का आकार कैसा होता है? तो छात्र आंसर देते हैं, गुलाब व आम के पौधों का आकार अलग अलग होता है। चौथा क्वेश्चन हमारे यहाँ पे छात्रों से है, अलग अलग पौधों के आकार के विषय में आप क्या जानते हैं? तो छात्र आंसर देते हैं समस्यात्मक, यानी कि चौथे क्वेश्चन का आंसर छात्रों को नहीं पता है। अलग अलग पौधों के आकार के विषय में छात्रों को कोई नॉलेज, कोई जानकारी नहीं है। उसके बाद आप लिखते हो उद्देश्य कथन। उद्देश्य कथन में आप लिख सकते हो, आज हम आकार के आकार पर पौधों का वर्गीकरण के विषय में अध्ययन करेंगे। उसके बाद आप लिखते हो प्रस्तुतिकरण। प्रस्तुतिकरण में यहाँ पे कुछ नहीं लिखा है, बट आप यहाँ पे लिख सकते हैं, अध्ययन अध्यापन की दृष्टि से पाठ को दो पार्ट्स में डिवाइड किया जाता है, ऐसा आप यहाँ पे प्रस्तुतिकरण में लिख सकते हैं। उसके बाद आप व्याख्या करते हैं, जिसके लिए आप चार कॉलम बनाएंगे। पहला कॉलम तो है जो है कि आप बनाएंगे शिक्षण बिंदु का कॉलम, जिसमें कि आप लिखेंगे पुष्प पौधे, और दूसरा कॉलम जो है कि आप बनाएंगे छात्राध्यापिका क्रियाओं का कॉलम, जिसमें कि आप व्याख्या करेंगे। तीसरा कॉलम जो है कि आप बनाएंगे छात्र छात्रा अनुक्रिया के कॉलम, जिसमें कि आप लिखेंगे सभी विद्यार्थी मौन से रहेंगे। या आप ऐसा भी लिख सकते हैं छात्र छात्रा अनुक्रिया के कॉलम में कि सभी विद्यार्थी ध्यानपूर्वक व्याख्या को सुनेंगे, ऐसा भी आप यहाँ पे लिख सकते हो। उसके बाद आप लिखोगे लास्ट कॉलम जो है कि आप बनाओगे श्यामपट्ट कार्य का कॉलम, जिसमें आप मुख्य मुख्य व्याख्या करने के बाद आप श्यामपट्ट कार्य के कॉलम में मुख्य मुख्य पॉइंट्स को लिखेंगे। तो अब हम यहाँ पे व्याख्या करते हैं। <clears throat> दैनिक जीवन में हमें आसपास भिन्न भिन्न आकार के पौधे दिखाई देते हैं। इनमें इनमें से कुछ पौधों पर पुष्प दिखाई देते हैं व कुछ पर नहीं। जिन पौधों पर पुष्प दिखाई देते हैं उन्हें पुष्पी पौधे तथा जिन पौधों पर नहीं दिखाई देते हैं उन्हें अपुष्पी कहते हैं। पुष्पी पौधों पौधे आकार में छो छोटे बड़े होते हैं। आकार के आधार पर इन्हें तीन श्रेणियों में बांटा गया है। पहला है शाख, दूसरा है इसको शाख को हिंदी हिंदी में बोलते हैं हर्ब, दूसरा है झाड़ी जिसको सर्प बोलते हैं, और तीसरा है वृक्ष जिसको कि ट्री बोलते हैं इंग्लिश में। शाख जो पौधे छोटे आकार के छोटे आकार के से कम वन सेंटीमीटर से कम नाप के वाले होते हैं, उन्हें शाक कहते हैं। इनका तना कोमल, पतला व कम जोर हो व कमज़ोर होता है। ये एक वर्ष के भीतर ही फलते हैं व अंत में समाप्त हो जाते हैं। उदाहरण के लिए चना, मटर। अब व्याख्या करने के बाद हम श्यामपट्ट कार्य में मुख्य पॉइंट्स के रूप में हम पहला पॉइंट्स हम श्यामपट्ट कार्य में लिख सकते हैं। हमारे चारों ओर विभिन्न प्रकार व आकार के पेड़ पौधे होते हैं। दूसरा पॉइंट्स हम श्यामपट्ट कार्य में लिखेंगे, आकार के आधार पर पौधों को तीन श्रेणियों में रखा गया है। पहला है हर्ब, दूसरा है सर्ब, तीसरा है ट्री। और चौथा पॉइंट, तीसरा पॉइंट्स हम यहाँ पे लिख सकते हैं श्यामपट्ट कार्य में, साग पौधों के उदाहरण में चना, मटर आदि छोटे पौधे आते हैं। व्याख्या करने के बाद हम छात्रों से बोध प्रश्न करेंगे, जिसके लिए हम तीन कॉलम बनाएंगे। पहला तो कॉलम हम बनाएंगे बोध प्रश्न का कॉलम, जिसमें कि हम छात्रों से पूछे गए क्वेश्चन के क्रम को लिखेंगे। और दूसरा कॉलम हम बनाएंगे छात्रा अध्यापिका क्रियाओं का कॉलम, जिसमें कि हम छात्रों से प्रश्न पूछेंगे। तीसरा और लास्ट कॉलम जो है कि हम बनाएंगे छात्र छात्रा अनुक्रिया का कॉलम, जिसमें कि छात्र हमारे पूछे गए क्वेश्चन के आंसर को देंगे। तो यहाँ पे हमारा पहला क्वेश्चन छात्रों से है, आकार के आधार पर पुष्पी पौधों को कितने श्रेणियों में बांटा गया है? तो छात्र आंसर देते हैं, पुष्पी पौधों को तीन श्रेणियों में बांटा गया है। पहला है शाक, दूसरा है झाड़ी, तीसरा है वृक्ष। और दूसरा क्वेश्चन हमारे यहाँ पे छात्रों से है, शाकीय पौधों का तना कैसा होता है, एक उदाहरण भी बताइए। तो छात्र आंसर देते हैं, शाकीय पौधों का तना मुलायम व कमजोर होता है, उदाहरण चना। उसके बाद हम फिर से व्याख्या करेंगे, जिसके लिए हम फिर से उसी सारे को प्रोसेस को दोहराएंगे। हम फिर से चार कॉलम बनाएंगे व्याख्या करने के लिए। पहला कॉलम जो है कि हम बनाएंगे शिक्षण बिंदु का कॉलम, जिसमें कि हम लिखेंगे झाड़ी। और दूसरा कॉलम जो है कि हम छात्राध्यापक क्रियाओं का कॉलम बनाएंगे, जिसमें कि हम व्याख्या करेंगे। तीसरा कॉलम जो है कि हम छात्र छात्रा अनुक्रिया का कॉलम बनाएंगे, जिसमें कि हम लिखेंगे सभी विद्यार्थी ध्यान से सुनेंगे, या हम इसमें ऐसे भी लिख सकते हैं कि सभी छात्राएं ध्यानपूर्वक व्याख्या को सुनेंगे, ऐसा भी हम छात्र छात्रा अनुक्रिया के कॉलम में लिख सकते हैं। चौथा और लास्ट कॉलम जो है कि हम बनाएंगे श्यामपट्ट कार्य का कॉलम, जिसमें कि हम व्याख्या करने के बाद मुख्य मुख्य पॉइंट्स को हम यहाँ पे श्यामपट्ट कार्य में लिखेंगे। तो अब हम व्याख्या करते हैं। झाड़ी में कुछ पौधों शाख से बड़े होते हैं, उनकी औसत ऊंचाई एक एक से तीन मीटर तक होती है। इनका मुख्य तना स्पष्ट नहीं होता है। इनके तने अधिक शाखित होते हैं व आपस में उलझे हुए होते हैं।
इनके तने थोड़े मोटे व मजबूत होते हैं। ये पौधे कई वर्षों तक जीवित रहते हैं। इनके संपूर्ण जीवन काल में फल फूल लगते हैं। उदाहरण गुलाब, बेर, गुड़हल आदि। वृक्ष बहुत बड़े आकार वाले पौधे जो तीन मीटर से अधिक लंबे होते हैं उन्हें वृक्ष कहते हैं। ये मजबूत होते हैं। इनका तना मोटा, काष्ठीय, शाखी या व अशाखीय होता है। तना बेलनाकार या बहुभुजाकार होता है। ये वृक्ष कई वर्षों तक जीवित रहते हैं। इनके पूरे जीवन काल में फूल व फल आते हैं। उदाहरण आम, कटहल, अमरूद आदि। व्याख्या करने के बाद आप श्यामपट्ट कार्य में मुख्य पॉइंट्स के रूप में आप यहाँ पे पहला पॉइंट्स लिख सकते हैं। झाड़ी जो कि आकार में शाख से बड़े व वृक्ष के पौधों से छोटे होते हैं। झाड़ी वाले पौधे आपस में उलझे हुए होते हैं। उदाहरण रोज पल्म। वृक्ष दूसरा पॉइंट्स आप श्यामपट्ट कार्य में लिख सकते हैं। वृक्ष ये बड़े आकार के कनिष्ठ व अधिक लंबे पौधे होते हैं। उदाहरण के लिए मैंगो, गुआवा आदि। व्याख्या करने के बाद आप छात्रों से बोध प्रश्न करते हैं, जिसके लिए आप तीन कॉलम बनाते हैं। पहला कॉलम तो आप बनाएंगे बोध प्रश्न का कॉलम, दूसरा कॉलम जो है कि आप बनाएंगे छात्राध्यापिका क्रियाओं का कॉलम और तीसरा कॉलम और लास्ट वाला कॉलम जो है कि आप बनाएंगे छात्र छात्रा अनुक्रिया का कॉलम। बोध प्रश्न के कॉलम में आप छात्रों से पूछे गए क्वेश्चन के क्रम को लिखते हो। छात्राध्यापिका क्रियाओं के कॉलम में आप छात्रों से प्रश्न पूछते हैं। छात्रा अध्यापिका क्रियाओं छात्र छात्रा अनुक्रिया के कॉलम में आप छात्र आपके पूछे गए क्वेश्चन के क्रम को देते हैं। तो यहाँ पे हमारा पहला क्वेश्चन छात्रों से है, किन्हीं किन्हीं दो झाड़ियों के नाम बताइए। तो छात्र आंसर देते हैं गुलाब, बेर। दूसरा क्वेश्चन हमारे यहाँ पे छात्रों से है, वृक्ष किसे कहते हैं, उदाहरण भी बताइए। तो छात्र यहाँ पे हमारा आंसर देते हैं, बहुत बड़े आकार वाले पौधे जो तीन मीटर से अधिक लंबे होते हैं वृक्ष कहलाते हैं। उदाहरण के लिए आम। उसके बाद हम छात्रों को गृह कार्य देते हैं। गृह कार्य के रूप में आप छात्रों को यहाँ पे दे सकते हैं शाक, झाड़ी व पेड़ पे, पेड़ में अंतर व उनके उदाहरण लिखकर आएंगे। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया तो आप हमारे वीडियो को कमेंट करके बताइए कि आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया और आप हमारे वीडियो को लाइक करिए, कमेंट करिए, शेयर करिए। और इस पाठ्य योजना की लिंक हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखी है, वहाँ पे हमने आपको ब्लॉगर लिंक, ट्विटर लिंक और वहाँ पे हमने आपको ड्राइव लिंक दे रखी है। आपको कोई भी प्रॉब्लम हो तो आप मुझे मेल भी कर सकते हो।
और मैं आपसे ये भी कहना चाहूँगी, अगर आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हो तो आप प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लो और साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस ज़रूर कर लो, ताकि जब भी मैं अपना नया वीडियो अपलोड करूँगी तो उसकी नोटिफिकेशन, उसकी अपडेट आपको जल्द ही मिल जाएगी, जिससे कि हमारा कोई भी वीडियो आपसे मिस नहीं हो पाएगा। And I am telling you, please like and share these videos and subscribe my channel Vatika Singh and don't forget to put on the notification bell so that you don't miss the upcoming videos. तो हम आपसे फिर से मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो के साथ।